आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel L G R study paramedical में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस सीरीज में हम लोग paramedical प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए बायोलॉजी के महत्वपूर्ण क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का 19 नंबर वीडियो है बायोलॉजी के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के लिए। इससे पहले हम इस तरह का 18 वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो अगर आप अभी तक इस सभी 18 वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सभी लोग जो है कमेंट बॉक्स ओपन कर लीजिए और साथ-साथ जो है सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को करना है। पाँच से छः सेकंड का टाइम आप लोगों को प्रत्येक क्वेश्चन में दिया जाएगा। तो सभी लोग जो है कमेंट बॉक्स ओपन कर लीजिए। कोई ऐसा नहीं सोचेगा कि हमें इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है तो मैं इसका क्या आंसर करूं। आप यहाँ गलती करेंगे तो एग्जाम में गलती नहीं करेंगे, इसीलिए आप जो है आंसर जरूर करेंगे। चलिए देखते हैं, चार सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करेंगे, क्योंकि चार सौ पचास क्वेश्चन हम लोग जो है कंप्लीट कर चुके हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि मेढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? दो, तीन, चार, पाँच। कितने कक्ष होते हैं? जैसे मनुष्य का जो हृदय है उसमें चार बेसम होते हैं, उसी तरह से आपको बताना है कि मेढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं। तो फास्टली आप लोग बताएंगे। हम यहाँ पर आपको बता दें कि इक्यावन का आपका बी ऑप्शन सही होगा, लिखेंगे तीन यहाँ जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगर आप लोग बायोलॉजी का रिवीजन करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो सीरीज के सभी क्वेश्चन को जरूर देख लीजिए, अच्छा रिवीजन हो जाएगा। और यहाँ से आपका पचानवे परसेंट क्वेश्चन तो हम आपको बता देते हैं कि यहाँ से आपका आ जाएगा। जितने भी अठारह उन्नीस वीडियो आपको इसमें चला गया उस सभी को आप अगर देख लेते हैं तो यहाँ पर आपके बावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन एक मीन है। निम्न में से कौन एक मीन है? मीन जो होता है, मीन मीन्स होता है मछली। मीन मीन्स क्या होता है? मछली। ए ऑप्शन दिया गया है क्रे फिश, बी ऑप्शन है सिल्वर फिश, सी ऑप्शन है फ्लाइंग फिश और डी ऑप्शन है कटल फिश। तो क्या सही आंसर होगा फास्टली आप लोग बताइए। बावन का यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो सी होगा, या देखेंगे फ्लाइंग फिश यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ जाइए और देखिए यहाँ पर अपने तिरपन नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि संसार में किसकी जीव की संख्या जो है सर्वाधिक है। कौन सा ऐसा जीव है जिसकी संख्या सर्वाधिक है? पक्षी, सरीसृप, भृंग या फिर मछली। किसकी संख्या सर्वाधिक मतलब सबसे अधिक है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या सही आंसर होगा फास्टली आप लोग बताने की कोशिश कीजिए। तिरपन का हम आपको बता दें कि डी ऑप्शन सही होगा, मछली जो है इसकी संख्या सबसे अधिक है, ठीक है। पक्षी की, पक्षी, सरीसृप और भृंग और मछली में सबसे अधिक किसका संख्या है? मछली में है। आगे बढ़िए और देखिए यहाँ पर अपने जो आपका चौवन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा सा क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है शीत रक्तीय प्राणी है। तो सबसे तो पहले यह आपको पता होना चाहिए कि शीत रक्तीय प्राणी किसको कहते हैं। रक्तीय जो है ये है रक्त से संबंधित, रक्त मतलब ब्लड, और शीत मीन्स होता है ठंडा, मतलब कौन ऐसा प्राणी है जिसका रक्त यानी कि ब्लड ठंडा होता है। जो मनुष्य है इसका ब्लड जनरली गर्म होता है, ठीक है। तो आपको बताना है कि जो मेढक, ये आपका सॉरी, जो आपके कौन ऐसे जीव है जिसका रक्त यानी कि जिसका ब्लड शीत मतलब ठंडा होता है। तो क्या सही आंसर होगा? मछली, छिपकली, मेढक या ये सभी। तो यहाँ जो है आपका चौवन का जो सही आंसर हो जाएगा वो डी होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे ये सभी मछली, छिपकली और मेढक सभी के जो ब्लड होते हैं वो शीत मतलब क्या होते हैं, ठंडा ब्लड के ये सब होते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे हम लोग जो है पचपन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि नृशंस प्राणी कौन सा है, कछुआ, पेंगुइन, ऑटर या इनमें से कोई नहीं। तो पचपन का क्या सही आंसर होगा फास्टली आप लोग बताइए। हम आपको बता दें कि पचपन का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर होगा वो ए होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे कछुआ यहाँ जो है आपका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखेंगे आपके छप्पन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सबसे विषैला सर्प है, सबसे विषैला सर्प कौन है। यहाँ पर ये ऑप्शन मूस सर्प, वृक्षीय सर्प, करैत या फिर पाइथन। तो यहाँ जो है आपका सही आंसर क्या होगा फास्टली आप लोग बताने का कोशिश कीजिए। हम यहाँ पर आपको बता दें कि छप्पन का सी ऑप्शन सही होगा, करैत, ठीक है। करैत जो है वो बहुत ही साइज का छोटा होता है, एक से एक मीटर डेढ़ मीटर का होगा, और ये दो कलर का होता है, एक तो गेहूं जो कलर होता है उसका उसके टाइप का होता है और एक हल्का ब्लू टाइप का होता है। तो ब्लू वाला जो होता है वो जहरीला होता है, गेहूं जो कलर का होगा वो क्या होगा, भूरा जो कलर का होगा वो उतना जो उतना या फिर कलर जो उसमें जो है वो जहरीला नहीं होता है, ठीक है, विषैला नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ जाइए और यहाँ पर देखेंगे हम लोग आपके संतावन नंबर क्वेश्चन को। संतावन नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप है, कौन ऐसा सांप है जो घोंसला बनाता है। तो फास्टली आप लोग कमेंट करेंगे कि कौन सा ए बी सी डी कौन सा यहाँ पर आपका जो है सही आंसर होगा, चेन वाइपर, किंग कोबरा, करैत या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि आपका संतावन का जो सही आंसर होगा वो आपका बी होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे किंग कोबरा यहाँ जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाइए और देखेंगे यहाँ पर जो है हम लोग अंठावन नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि हाल ही में लुप्त हुआ जंतु है, कौन ऐसा जंतु है जो हाल फिलहाल में ही क्या हुआ है, लुप्त हुआ है। ए ऑप्शन दिया गया है ड्रैको, बी ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है मैमथ, और जो सी ऑप्शन है वो डायनासोर है। तो क्या सही आंसर होगा फास्टली यहाँ पर आप लोग बताने का कोशिश कीजिए। अंठावन का जो सही आंसर होगा वो सी होगा। देखेंगे डायनासोर जो है वो हाल ही में जो है लुप्त हुआ जीव है और उसका जो बनावट था वो एक तरह से कह लीजिए छिपकली के जैसा था, लेकिन वो आकार में बहुत ही बड़ा था, छिपकली से भी आ, ये हाथी से भी बड़ा था वो, ठीक है।
नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर उनसठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विषैली छिपकली है, विषैली छिपकली निम्नलिखित में से कौन सा है। फास्टली आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइए कि उनसठ का यहाँ जो आपका सही जो है क्या आंसर हो जाएगा। हम आपको यहाँ पर बता दें कि उनसठ का सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, हीलोडर्मा, ठीक है। हीलोडर्मा जो है विषैली छिपकली है। आगे बढ़िए और देखेंगे यहाँ पर आपके साठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। साठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जाए कि कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है, कौन सा ऐसा प्राणी है जो सांप से लड़ता है, नेवला, गीदड़, बाघ या फिर बंदर। तो यहाँ जो है आपका सही जो है आंसर हो जाएगा साठ का ए होगा, डैट मीन्स नेवला जो है वो सांप से लड़ता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके इकसठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि समुद्री सर्प को कहा जाता है, समुद्री सर्प को क्या कहते हैं, समुद्री सर्प निम्नलिखित में से कौन सा है। तो इकसठ का जो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। देखेंगे हाइड्रोफिश यहाँ जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़िए और देखेंगे यहाँ पर आपके बासठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। बासठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि सर्प में मध्य कर्ण नहीं होता है, वे ध्वनि ग्रहण करते हैं। आपको बता दें कि सर्प मतलब सांप, ठीक है। हम लोगों को जैसे कान है, जैसे गाय या फिर भैंसी जो होते हैं उसको कान होता है, उस तरह से सांप को कान नहीं होता है। तो सांप को अगर कान नहीं है तो वो ध्वनि ग्रहण किस से करता है, किस अंग से ध्वनि को ग्रहण करता है, जीभ से, पैर से, त्वचा से या फिर मुंह से। तो यहाँ जो आपका सही आंसर हो जाएगा बासठ का वो आपका सी होगा, देखेंगे त्वचा से ग्रहण करता है। जनरली वो वाइब्रेशन को पकड़ करके और समझता है कि आ, कहीं पे साउंड हो रहा है या फिर वो बातों को समझता है किससे, वाइब्रेशन के अनुसार, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखेंगे तिरसठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। तिरसठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि पक्षियों की हड्डियाँ होती हैं, पक्षियों की जो हड्डियाँ हैं वो कैसी होती है, ठोस। इसके बाद आपका दिया गया वातिल, मजबूत या फिर मजबूत और ठोस। क्या यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, फास्टली बताइए। तिरसठ का यहाँ जो है आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो बी होगा, डैट मीन्स याद रखिएगा वातिल होता है। पक्षियों का जो हड्डियाँ होती है वो वातिल होता है, वातिल मीन्स वात मीन्स होता है हवा, ठीक है। वो खोखला टाइप सा होता है और उसके बीच में हवा भी उपस्थित होता है, हड्डी जो उसका होता है वो। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे चौंसठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मधुमक्खी और कीड़ी किस वर्ग से संबंधित है। मधुमक्खी हो या कीड़ी हो, जितने भी कीट पतंग आप देखते हैं वो किस वर्ग से संबंधित है, कीट, विषाणु, टिड्डा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चौंसठ का जो है यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे वो क्या है, कीट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए और देखेंगे यहाँ पर आपके पैंसठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया प्रकृति होती है। मेढक जो है, मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति जो है कैसी होती है? बाह्य होती है, बाह्य व आंतरिक दोनों होती हैं, ये दोनों होती है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या जो है सही आंसर होगा? फास्टली आप लोग बताने का कोशिश कीजिए। चलिए हम यहाँ पर आपको बता दें कि पैंसठ का जो आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो ए होगा, ये बाह्य होती है। कैसे होती है? बाह्य होती है। ठीक है, आपको बता दें कि सभी सब्जेक्ट का क्रैश कोर्स अगर आप लोग करना चाहते हैं paramedical प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए, सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज तैयारी अगर आप लोग करना चाहते हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज तैयारी कर सकते हैं। आप क्रैश कोर्स के रूप में हम सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज तैयारी करवाए हैं, तो अगर आप लोग चैप्टर वाइज तैयारी करना चाहते हैं सभी सब्जेक्ट का तो इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको मैथ का भी और सभी सब्जेक्ट का वहाँ पर आपको चैप्टर वाइज जो है आपका क्रैश कोर्स करवाया गया है, तो वहाँ से आप लोग बेहतर तैयारी कर सकते हैं। इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाइए। चलिए देखते हैं छियासठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि टिड्डी क्या होती हैं? पक्षी, कीड़ा, रसायन या फिर रोग। क्या यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा? तो छियासठ का आपका जो बी ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे ये कीड़ा होती है। क्या होती है? कीड़ा होती है। चलिए इसी तरह से बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पर अपने सड़सठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन। सड़सठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि रक्त में प्रति स्कंदक पदार्थ कौन सा है? रक्त में जो है प्रतिस्कंदक पदार्थ जो है निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सड़सठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे हेपो हेपोरिन, हेपोरिन यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अड़सठ नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण है, हल्का छोटा कर देते ताकि आपको पूरा दिख सके। चलिए अब आपको दिख रहा होगा पूरा क्वेश्चन। पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है। कौन सा ऐसा जीव है अगर कोई व्यक्ति या फिर कोई जीव डूब जाता है तो उसका पता लगाने में उसका विशेष योगदान होता है। तो अड़सठ का क्या सही आंसर होगा फास्टली आप लोग बताइए। हम आपको बता दें यहाँ पर आपका ए ऑप्शन यानी कि डाइटम यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए बढ़ेंगे अगले महत्वपूर्ण क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखेंगे हम लोग उनहत्तर नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि मैमथ पूर्वज हैं। मैमथ जो है वो किसका पूर्वज है? कुत्ते का, हाथी का, ऊंट का या फिर घोड़ा का पूर्वज है? किसका पूर्वज है मैमथ? तो उनहत्तर का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, देखेंगे हाथी का। किसका है ये? हाथी का पूर्वज है। चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके सत्तर नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि यहाँ पर आपको सिंपली बताना है फिरोमोन्स पाए जाते हैं, फिरोमोन्स जो है वो किस में पाए जाते हैं? तो सत्तर का जो क्या सही आंसर होगा फास्टली आप लोग बताइए।
सत्तर का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, कीटों में यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ जाइए और देखेंगे यहाँ पर आपके इकहत्तर नंबर क्वेश्चन पूछा रहा है कि भारत की सबसे बड़ी मछली है। भारत की सबसे बड़ी मछली कौन है? Whale shark, hilsa, stone fish या फिर मार्लिन। क्या सही आंसर होगा फास्टली आप लोग बताइए। इकहत्तर का हम आपको बता दें कि ए ऑप्शन यानी कि व्हेल शार्क यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके बहत्तर नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है, कौन जो है वो कीट नहीं है? खटमल, मच्छर, घरेलू मक्खी या फिर मकड़ी, कौन जो है कीट के वर्ग में नहीं आता है? तो बहत्तर का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन यानी कि मकड़ी जो है वो एक कीट नहीं है, ठीक है, कीट पतंग वो नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके तिहत्तर नंबर क्वेश्चन को। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि पांडा भी उसी कुल का है जिसका है, भालू, खरगोश, कुत्ता या फिर बिल्ली। तो तिहत्तर का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, जिसका भालू जो है जिस कुल का जीव है उसी कुल का जीव है कौन? पांडा, ठीक है। पांडा भी क्या है? उसी कुल का जीव है जिस कुल का भालू है, वो देखने में भी सेम लगता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके चौहत्तर नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता। अंडे देने का काम कौन करता है, मतलब वो बच्चा नहीं देता है। तो चौहत्तर का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे एकिडना, एकिडना यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पर आपके पचहत्तर नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं, त्वचा से या फिर वात, वातक तंत्र से या फिर फेफड़ा से या फिर क्लोम से। तो क्या यहाँ पर आपका सही आंसर होगा? हम आपको बता दें कि पचहत्तर का जो है यहाँ पर आपका बी ऑप्शन यानी कि वातक तंत्र यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए। और आपको बता दें कि अगर आप लोग paramedical प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट का क्रैश कोर्स करना चाहते हैं तो आप इस चैनल के पहले लिस्ट में जाकर के सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज क्रैश कोर्स जो है देख सकते हैं, क्योंकि आपको बता दें कि मेरे द्वारा सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज क्रैश कोर्स करवाया गया है। तो आप लोग इस चैनल के पहले लिस्ट में जाइए और सभी वहाँ सभी सब्जेक्ट का वहाँ से आप लोग जो है बिल्कुल फ्री में तैयारी कर सकते हैं। अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।